Hare Krishna, good morning, सुप्रभात। लोग अक्सर एक प्रश्न पूछते हैं, प्रभु जी हमारे साथ पता है ऑफिस में इतनी पार्शियलिटी होती है, उसको इतना अप्रेजल मिला, उसका प्रमोशन हुआ, मेरा नहीं हुआ, ऐसा क्यों होता है? पता है भगवान मेरे साथ ऐसा क्यों करते हैं, मैं तो बड़ा श्रद्धावान हूं भगवान के प्रति। तो देखिए, इसमें समझने वाली बात है, जब हम सक्सेसफुल होते हैं तो हम बोलते हैं पता है प्रभु जी मैंने अपनी मेहनत से रात दिन मेहनत करके गाड़ी कमाई से ये स्थान प्राप्त किया है, और अगर मैं फ्लॉप हो जाऊं, मेरा प्रमोशन ना हो, मेरा अप्रेजल ना हो, प्रभु जी भगवान ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया है? अजी भगवान भगवत गीता के नौवें अध्याय के उनतीस नंबर श्लोक में कहते हैं, समो अहम सर्वभूतेषु न द्वेषो नास्ति मे प्रियः। भगवान ने कहा समो अहम सर्वभूतेषु, I am equal to all. भगवान तो सबके लिए बराबर हैं, न द्वेष नास्ति ना प्रिया, ना कोई मेरा प्रिय है, ना मैं किसी से द्वेष करता हूं। अब बताइए, भगवान जब इक्वल टू ऑल हैं, एक जज के समान हैं, तो फिर वो आपके साथ ऐसा क्यों करेंगे? भगवान तो ऐसा नहीं करते, फिर ऐसा क्यों होता है हमारे साथ में कि पक्षपात हो गया, पार्शियलिटी हो गई? देखिए, इसके पीछे कर्म का सिद्धांत लगता है। जैसा करोगे कर्म वैसा बनेगा फल, है ना। कांटे बोओगे तो फल कहां से प्राप्त करोगे? तो हमने कभी ना कभी कहीं ना कहीं किसी के साथ ऐसी पार्शियलिटी की होगी जिसके कारण आज मेरे साथ ऐसा हो रहा है। अगर कोई व्यक्ति गीता के सिद्धांतों को अपने जीवन में लगवा ले तो उसकी लाइफ बिंदास है। आज कॉर्पोरेट लाइफ में लोग भगवत गीता पढ़ते हैं, आजकल लोग मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट्स में भगवत गीता पढ़ते हैं, और भगवत गीता पढ़ने के पीछे का ऑप्शन यही है, उसके पीछे का मूल कारण यह है कि भगवत गीता के अंदर वो ज्ञान है जो उस समय दिया गया जब अर्जुन गृहस्थ जीवन में थे, अर्जुन रण क्षेत्र पे थे, जब उनके साथ पक्षपात हो रहा था, उन्हीं के महल से उन्हीं के लोगों ने उनको निकाल दिया था, अपने ही घर से बेदखल कर दिया था। ऐसी स्थिति हम सबके सामने आती है। अब भगवान कृष्ण गीता का उपदेश देने के लिए कोई सेमिनार हॉल बुक कर सकते थे, कोई बहुत बड़ा सा एक एसी वाला हॉल ले सकते थे, ठंडी ठंडी बयार बह रही हो ऐसी स्थान ले सकते थे, पेड़ के नीचे बैठ सकते थे और कहते टांग आज होगा गीता का सेमिनार। लेकिन ऐसा तो नहीं हुआ। भगवान ने रण क्षेत्र पर खड़े होकर के अर्जुन जैसे ग्रस्त व्यक्ति को क्यों चुना? क्योंकि भगवान जानते हैं कलयुग के जो जीव होंगे वो आलसी होंगे, हर काम कल पर डाल देंगे, इसलिए इस, इस युग का नाम है कलयुग। आज कर लो गीता, आज पढ़ लो नहीं कल पढ़ लेंगे, आज पढ़ लो नहीं कल पढ़ लेंगे, इसलिए कलयुग। कलयुग के अंदर लोग ये हैं गीता को डिनाई ना कर सकें, इस कारण से लोगों ने क्या कहा, लोगों ने कहा अरे कलयुग के अंदर लोग गृहस्थ जीवन में हो अर्जुन के जैसे, और जब उनके साथ पक्षपात हो रहा हो, ऑफिस के अंदर उनको स्ट्रेस आ रहा हो, डिप्रेशन में हो, जब वो उनके मन में एकदम ऐसा हो रहा हो कि मर जाऊं, तब उठाएं गीता, खोलें भगवत गीता, हर प्रश्न का उत्तर लिखा हुआ है इसके अंदर। कर्म का सिद्धांत है, जैसा किया वैसा फल हमें जीवन में मिलता है, इसलिए कोई पक्षपात नहीं करता है। देखिए दूसरी बात ये समझने वाली है, लोग बोलते हैं मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। जब आप सक्सेसफुल हुए थे, जब गले में मेडल डाले जा रहे थे, आपको ट्रॉफी मिल रही थी, जब आपको सर्टिफिकेट मिल रहे थे, अवार्ड मिल रहे थे, लोग तालियां बजा रहे थे, तब तो आप ऐसा नहीं कह रहे थे <laughs> मेरे साथ ही पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है, आप तब नहीं कह रहे थे। लेकिन जब प्रॉब्लम आई तब आपने कहा मेरे साथ ऐसा क्यों होता है, हे प्रभु। तब भगवान के ऊपर उंगली क्यों उठाते हैं, दोषारोपण क्यों करते हैं? भगवान की कृपा आपको तब मिलती है जब आप अपने एफर्ट्स भगवान से जुड़ने के करते हैं। भगवान कहते हैं तू करता वो है जो तू चाहता है और होता वो है जो मैं चाहता हूं। तू कर वो जो मैं चाहता हूं, फिर होगा वो जो तू चाहता है। अब तू क्या चाहता है ये हमें कैसे पता चलेगा कि कृष्ण क्या चाहते हैं, भगवान क्या चाहते हैं? भगवत गीता के इंस्ट्रक्शंस को अपने जीवन में पालन करें तो हम वो करेंगे जो ईश्वर चाहता है, फिर होगा वो जो आप लोग चाहते हैं। इसलिए आप अपने प्रयासों की चाबी लगाते रहिए। आप कहेंगे मतलब नहीं समझे। जैसे आप बैंक में जाते हैं तो बैंक में एक लॉकर होता है, उस लॉकर के अंदर ट्रेजर होता है, खजाना। उसमें दो चाबियां लगती हैं, एक हमारी और एक बैंक मैनेजर की। तो बैंक मैनेजर कौन है? ईश्वर। और हम कौन हैं? प्रयास करने वाले। जब हम प्रयास करते रहेंगे करते रहेंगे, जिस दिन बैंक मैनेजर की चाबी लग गई तो किस्मत का खजाना खुल जाएगा। और जब तक नहीं खुलता जब तक हम अपनी चाबी नहीं लगाते। अब कुछ लोग हैं जो कहते हैं वर्क इज वर्शिप, कर्म किए जाओ बस, तो उनको ईश्वर की कृपा रूपी खजाना नहीं मिलता क्योंकि ईश्वर अपनी कृपा नहीं करते। और जो ईश्वर पर निर्भर हो जाते हैं, खुद प्रयास नहीं करते, वो अपनी चाबी नहीं लगाते, तब भी खजाना नहीं खुलता। इसलिए दोनों चाबी लगानी है, efforts and then mercy of Krishna, तो फिर हमारी किस्मत का खजाना खुलेगा। ये पक्षपात जो है होना बंद हो जाएगा। इन भावनाओं से बचिए। ये सोचना चाहिए जो भी हो रहा है उतना मिल रहा है जो मेरी किस्मत में मेरे प्रभु ने मेरे लिए लिख दिया है। मैं अपने प्रयास करूंगा, जब समय आएगा ईश्वर अपनी चाबी लगाएंगे, मेरी किस्मत का खजाना खुल जाएगा। इसलिए डोंट वरी, टेंशन मत लीजिए। पक्षपात जो हो रहा है वो उनके मन की विचारधारा है, जो जैसा करेंगे वो वैसा भरेंगे। तू क्यों होए उदास, तुम क्यों उदास होते हो? अपना कर्म ऑनेस्टी से करते रहो, इस पक्षपात को भूल जाओ, गीता पढ़ो और अपने जीवन को आनंद से जियो। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.